मार्केट में मिलने वाली night cream जो बहुत ज़्यादा हमें कॉस्टली पड़ती है और उसमें केमिकल की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है। आप होममेड इस क्रीम को लगा के देखिए, आपकी महंगी से महंगी night cream फेल है। आप इसे सात दिन का चैलेंज दें और देखेंगे कि आपको इसका रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। नमस्कार, welcome my channel. आप सब कैसे हैं? मेरे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो हेल्पफुल लगे प्लीज़ लाइक और शेयर करें और कमेंट करके बताएं हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। इस night cream के लिए हमें चाहिए होगा कच्चा दूध। कच्चे दूध में सभी जानते हैं कि ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो हमें स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट बनाता है। इसके बाद मैंने लिया है गुड़हल के फूलों का पाउडर। आप चाहे तो मार्केट वाला ले सकते हैं, नहीं तो आप घर का भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ मार्केट वाला लिया है। इसे एक चम्मच डाल के मिक्स करके हम दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि इसके जो भी बेनिफिट्स हैं पूरी तरीके से दूध में, कच्चे दूध में आ जाए। दो घंटे बाद इसे हम छान लेंगे। गुड़हल के फूलों में ऐसी प्रॉपर्टी होती है जो हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट बनाती है और जो चेहरे पे झुर्रियाँ उसे कम करने में काफ़ी हद तक मदद करती है। तो इसे हम छान लेंगे। छानने के बाद इसके सारे गुण हमें मिल जाएंगे। इस तरीके से हम एक छन्नी से छान लेंगे और इसे अलग कर लेंगे। अब इसमें मैंने दो चम्मच डाला है यहाँ Aloverajel. Aloverajel इसे थिक बनाएगा, एक क्रीमी टेक्सचर देने का काम करेगा। Aloverajel में एंटी एजिंग प्रॉपर्टी होती है जो हमारी स्किन को टाइट बनाता है, ओपन पोर्स को कम करने में मदद करता है। ये हमारी स्किन में बहुत अच्छा स्किन के लिए मॉइस्चराइज़र है। फिर मैंने यहाँ एक VitaminE की टैबलेट को कट करके डाल दिया है इसका ऑयल। ये हमारी स्किन को बहुत ज़्यादा टाइट बनाता है, ओपन पोर्स को कम करने में मदद करता है और जो चेहरे को बहुत ज़्यादा फेयर बनाता है। इसके बाद मैंने यहाँ आधा चम्मच Almondoil लिया है। इसकी जगह आप कोकोनट ऑयल भी ले सकते हैं, इसे डाल देंगे। आखिरी में मैंने थोड़ी सी हल्दी डाली है, ये कस्तूरी हल्दी है। आप इस कस्तूरी हल्दी डालें, इससे आपका जो स्किन है पीला नहीं पड़ेगा। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर दें। मिक्स करने के बाद किसी भी एयर टाइट आप कंटेनर में इसे स्टोर करके रख दें जार में, और इसे सोने से पहले अपने चेहरे को अच्छे से क्लीन कर ले या इसे लगा के छोड़ दें। आप देखेंगे कि आपकी स्किन में काफ़ी टाइटनेस आ जाएगी, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ग्लो करने लगेगी, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगी। इस क्रीम को आप सात दिन के लिए ही बना के रखें, इसे आप फ्रिज में ही स्टोर करके रखें, नहीं तो ये ख़राब होने का डर रहेगा। और आप इसे सात दिन के लिए आप इस्तेमाल करके देखिए, आपको इसका रिजल्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा।